किराने की दुकान में कितनी कमाई होती है, इस पे मैंने बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ किराना बिज़नेस से रिलेटेड कि भाई ये कितने में स्टार्ट होता है, इसमें कितना फायदा होता है, सामान कहाँ से लें, सस्ता सामान कहाँ से लें, इस बिज़नेस को कैसे आप बड़ा करें, होलसेल का कैसे करें, रिटेल का कैसे करें, मिनी मार्ट खोल कैसे खोलें, सुपर मार्केट कैसे खोलें, गाँव में कैसे खोलें। बहुत सारी वीडियो, लगभग सत्तर से ज़्यादा किराना स्टोर पे मैंने डीप में इसकी पूरी प्रॉब्लम पे और होलसेल प्राइस वगैरह बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। और वैसे चैनल पे जाएंगे तो सात सौ से ज़्यादा वीडियो है, जिसमें से लगभग आधा से ज़्यादा आपका किराना रिलेटेड बिजनेस से ही जुड़ता मिलता जुलता है, चाहे आप होलसेल का हो, रिटेल का हो या एवरीथिंग, ठीक है। तो इस पे बहुत ज़्यादा लोगों का ये कमेंट आता है या बहुत ज़्यादा लोग ये सोचते हैं, ठीक है, कि किराना बिजनेस में कितनी कमाई होती है। अब भाई देखिए, कोई भी व्यापार जब हम शुरू करने के लिए जाते हैं, भाई स्टार्ट करने के लिए जाते हैं, तो हम सबसे पहले यही सोचते हैं कि भाई इस बिजनेस में हम कितना कमा सकते हैं, कमाई है भी या नहीं है, कंपटीशन है, कैसे करें इन्वेस्टमेंट, ये बहुत सारी भाई उनके दिमाग में ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं जो कोई भी नया आदमी जब बिजनेस स्टार्ट करता है। अब किराने बिजनेस में कितनी कमाई है ये चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि मैंने, क्योंकि ये बिजनेस आमतौर से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा लोगों की चॉइस होती है और बहुत बड़े आसानी से ये बिजनेस खुल भी जाता है, क्योंकि इसमें आपको पढ़ाई लिखाई की कोई ज़रूरत नहीं है, कम पूंजी में भी स्टार्ट हो जाता है, कहीं पे भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, गांव में, मोहल्ले में बैठे हैं, बाजार में बैठे हैं, शहर में बैठे हैं, कहीं पे भी आप आ, मतलब अपने पैसे के हिसाब से, अपनी जगह के हिसाब से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो सामान आपका होता है वो भी आपकी लोकल होलसेलर से मिल जाता है, उसके लिए भी नहीं है कि बहुत दूर तक आपको टाई अप करना पड़ेगा, कंपनी में जाना पड़ेगा या बहुत दूर से मंगाना पड़ेगा, ठीक है। यानी सब कुछ बहुत ईजी होता है और ज़्यादातर लोग इस बिज़नेस को इसी वजह से शुरू कर देते हैं, कम पूंजी में भी स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। लेकिन इस बिजनेस में आ, कमाई कितनी है, ठीक है, अगर आप नए में स्टार्ट करना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि भाई इस बिजनेस में कितना हम कमा सकते हैं एक महीने में, ठीक है, कितना हम कमा सकते हैं, घर का सारा काम अच्छे से चल सकता है कि नहीं चल सकता है, कुछ पैसे हम बचा सकते हैं कि नहीं बचा सकते हैं, और आज की डेट में करना चाहिए क्यों नहीं कर, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि पहले से ही हर जगह दुकानें, अगर आप गांव में रहते हैं तो गांव में भी आपकी बहुत सारी दुकानें होंगी, अगर आप शहर में होते हैं तो शहर में बहुत सारी दुकानें हैं, मार्केट में बहुत सारी दुकानें हैं, मोहल्ले में बहुत सारी दुकानें हैं, क्योंकि ये डेली नीड की ज़रूरत है, लोगों की पहली ज़रूरत होती है, तो हर जगह अवेलेबल होता है, हर जगह ये बिकता है, ठीक है। और बहुत सारी दुकानें आप हर जगह नहीं खोल सकते। हाँ, सब्जी की, किराने की, राशन की दुकान आप कहीं पे भी खोल लें, जहाँ दस परिवार है वहाँ पे भी कुछ ना कुछ आपकी बिक जाएगा, ठीक है। बाकी और बिजनेस के लिए एक प्रॉपर मार्केट, एक जगह होनी ज़रूरी होती है, ठीक है दोस्तों। आ, तो ये इसमें इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। अब भाई इसमें कमाएंगे कैसे आप, ठीक है, कितनी कमाई आपकी हो सकती है। अब देखिए यार, ये डिपेंड करता है, जैसे कि मैंने आपको बताया किस जगह पे आप हैं, कितना इन्वेस्टमेंट आपने लगाया हुआ है, किस तरीके के लोग आपकी सोसाइटी में रहते हैं, कुल मिला जुला के जो निचोड़ होगा वो कितना आप सेल कर लेते हैं, यानी कितना बेच लेते हैं किसी भी बिजनेस या इसमें भी, जितना आप सेल कर पाएंगे उसी अकॉर्डिंग आप पैसे कमा कमाते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा सेल उतनी ज़्यादा कमाई। लेकिन किराना बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है दोस्तों जिसमें इसमें सबसे कम profit margin कह सकते हैं। किचकिच भी बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि इतनी ज़्यादा दुकानें हैं तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। कोई पचास रुपए का प्रोडक्ट अड़तालीस में बेच दे रहा है तो कोई छियालीस में बेच दे रहा है, कोई एक रुपया भी नहीं मुनाफा रख के दे रहा है। तो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है लोगों के लिए, क्योंकि कस्टमर कहता है अरे यार उसकी दुकान पे इतने मिल रहा है, उसकी दुकान पे इतने मिल रहा है, तो ये कंपटीशन की वजह से मार्जिन जो होता है वो कम हो जाता है, क्योंकि लोग जानते हैं अरे यार ये उसका कस्टमर है, इसको सस्ता बेच के अपनी ओर खींच लो, ठीक है। आमतौर पर हर इंसान ये सोचता है और खासतौर से दुकानदार। और ग्राहक भी चालाक होता है तो दस जगह इधर उधर पूछता है भाई आपके यहाँ क्या भाव है, आपके यहाँ कितने रुपए किलो है चीज़ें, ठीक है। तो जहाँ उसको सस्ता मिलता लगता है यार ये ठीक है सस्ता दे रहा है, उसके यहाँ से लेता है। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इस वजह से जो पहले से ही profit margin कम होती है, ऊपर से जब आपका कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है तो profit margin और ज़्यादा कम हो जाती है। दोस्तों देखो, अगर आप नए में स्टार्ट करना चाहते हैं तो भाई देखो आपको ये चीज़ देखना होगा कि भाई आपके गांव में अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं, गांव में पहले से दुकानें हैं कि नहीं है, अगर हैं बहुत ज़्यादा है और ठीक ठाक चल रही हैं, सभी लोग संतुष्ट हैं गांव वाले, ठीक है, मतलब सारा कुछ मिल जाता है, मार्केट में नहीं जा पाते हैं, तो फिर अगर आप उस सिनेरियो में वहाँ पे भी खोलना चाहते हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा कि क्या वो नहीं रख पा रहे हैं, क्या चीज़ें वो नहीं कर रहे हैं जो हम अलग से करें तो कस्टमर हमारे साथ जुड़ेगा। सेम चीज़ अगर आप मार्केट में है तो वहां पे भी आप ये चीज़ देखिए कि भाई किस जगह पे हम खोलें, क्योंकि कुल मिला जुला के आप कहीं पे भी खोलें, अच्छी जगह पे अगर आप खोलते हैं, ज़्यादा सेल करते हैं तो जाहिर सी बात है आपकी जो कमाई होगी वो ज़्यादा होने वाली, ठीक है, क्योंकि ग्राहक ज़्यादा आएंगे, सेल ज़्यादा करेंगे, profit ज़्यादा करेंगे। अब profit margin जो होती है वो कम होती है, अलग अलग ब्रांड पे अलग अलग profit margin होती है। जैसे कि अगर आप एक ब्रांडेड प्रोडक्ट है जिसको सभी लोग जानते हैं तो उस पर बेहद कम मार्जिन मिलती है, कुछ लोकल प्रोडक्ट होते हैं उस पर ठीक ठाक मार्जिन होती है। लेकिन अगर किराना का रिटेल का बिजनेस अगर आपका है, फुटकर का बिजनेस है अगर आपका, तो जो profit margin है वो दस परसेंट से ज़्यादा तो नहीं है, और कंपटीशन है और बहुत सारे प्रोडक्ट पे आपको पाँच परसेंट, दो परसेंट, छः परसेंट तक की मार्जिन मिलती है। अगर ऑन एवरेज अगर देखा जाए दोस्तों तो पाँच से दस के बीच में ही profit margin आपकी सिमटती है। अब आप इसे कितना इंक्रीज कर सकते हैं, कितना सेल बढ़ा सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आप दस परसेंट का ही profit margin ऑन एवरेज सभी प्रोडक्ट, किसी किसी प्रोडक्ट पे ज़्यादा भी होता है, तो आप किस प्रोडक्ट को ज़्यादा बेच पाए, जिस पे कम है उसको कैसे आप उसको मतलब उसको भी बेचे, बट उसके पैरेलल जो profit margin ज़्यादा है वो प्रोडक्ट हमारे काउंटर से कैसे बिके, कौन से कस्टमर को हम टारगेट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें दिमाग लगानी पड़ती है। जहाँ पे हम बैठे होते हैं उसी हिसाब से हम लगाते हैं, क्योंकि हर जगह कस्टमर बेस अलग होता है। लोग आ, मतलब कहीं किस ब्रांड का उपयोग उस क्षेत्र में लोग ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं है जो हर जगह एक ही बराबर बिके। कोई भी प्रोडक्ट हो, कितना भी बड़ा ब्रांड हो, ठीक है, देश बहुत बड़ा है, कहीं कोई चीज़ बहुत ज़्यादा बिकती है तो कहीं कोई उसको जानता भी नहीं, ऐसा भी होता है, ठीक है। कहीं कहीं लोकल प्रोडक्ट बहुत बढ़िया बिकते हैं बट वो दो चार दस जिलों में आपको मिलेंगे, इसके बाद उसको कोई नहीं जानता है। तो इस तरीके से बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है।
तो अब किराना बिज़नेस में मेल भी होता है कि भाई कितना आप मेल लगा पाए, कि ठीक है मेल का खेल, जैसे कि मैंने बहुत सारी वीडियो बनाया हुआ है कि जितना बढ़िया आप मेल रखेंगे कस्टमर को सारा सामान वहां पे आपका दिलवा देंगे, मतलब कस्टमर आए और सारा सामान आपके यहाँ काउंटर से पा जाए, उसे कहते हैं मेल लगा के रखना, ठीक है। तो जो profit margin है वो बहुत कम है। अगर आप नए में दुकान खोल रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है। तो लास्ट में आप ये जानिए कि महीने में हम कितना कमा सकते हैं इस बिजनेस से। महीने में देखिए दोस्तों, कमाने वाली अगर बात करें तो अगर आप गाँव में हैं तो दस पंद्रह हज़ार रुपये कमा सकते हैं, ठीक ठाक अगर गांव है आपका और बहुत ज़्यादा दुकानें नहीं है, बहुत ज़्यादा किचकिच नहीं है, तो दस पंद्रह हज़ार रुपये आप कमा सकते हैं। अब वहाँ पे आप पचास साठ हज़ार नहीं कमा सकते। हाँ, अगर आप एक मार्केट में हैं जो कि ठीक ठाक है, कई गाँव का मार्केट होता है, अपने यहाँ इसी तरीके से होता है इंडिया में, तो मार्केट में अगर आप हैं तो हाँ पच्चीस से तीस हज़ार रुपया कमा सकते हैं, ठीक है। अब बहुत अच्छी मार्केट है तो पचास हज़ार रुपये तक भी कमा सकते हैं। और अगर आप सिटी में हैं और सिटी के हिसाब से दुकान आपने खोली है, उतना इन्वेस्टमेंट किया है, तो लाखों रुपए भी कमा सकते हैं। तो इस बिजनेस में दस पाँच हज़ार से लेकर लाखों रुपए लोग कमा रहे हैं, वो डिपेंड करता है कितना इन्वेस्टमेंट, कहाँ पे आप खोले हैं, ठीक है, इस सारी चीज़ों पे डिपेंड करेगा कि आप कैसे कमा पाएंगे। इस बिजनेस की अगर आप बहुत ज़्यादा जानकारी ले लें तो इस बिजनेस में कभी फेल नहीं होंगे, या किसी भी बिजनेस में अगर जानकारी आप अच्छे से ले लें तो उस बिजनेस में फेल नहीं होंगे। पूरी वीडियो को चैनल पे जाइए, पूरा किराना प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, उसको देखिए, हर एक वीडियो को देखिए। अगर आपको किराना स्टोर का बिजनेस स्टार्ट करना है तो पूरी वीडियो आप देख के फिर बिजनेस को स्टार्ट करिएगा। उम्मीद करते हैं ये चीज़ समझ में आई होगी कि भाई किराना में कितनी कमाई होती है। बेहद कम कमाई है, सेल पे निर्भर करता है, तो जितना ज़्यादा सेल उतनी ज़्यादा कमाई, ठीक है। तो जगह चुने कि कहाँ पे हम ज़्यादा सेल कर पाएंगे, इसी तभी आप ज़्यादा कमा पाएंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो लाइक जरूर कर दिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा। और डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी वीडियो की लिंक और हमारी सोशल मीडिया, अलग-अलग सोशल मीडिया की लिंक मिल जाएगी, जहां पे हमें आप फॉलो कर सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं, हमसे बातचीत भी कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।